नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे एनटीपीसी परीक्षा 2020 28 दिसंबर को हुई फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन आए जीके व करंट अफेयर के सब इस वीडियो में सम्मिलित हैं, तो वीडियो को अंत तक देखना। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों पहला क्वेश्चन पूछा गया था, वंदे भारत एक्सप्रेस जो स्टार्ट हुई थी सर्वप्रथम किन स्टेशनों के बीच चली थी? तो दोस्तों ये जो चली थी नई दिल्ली से वाराणसी के बीच चली थी। और दोस्तों ये लॉन्च करी, करी थी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। कब करी गई थी? ये 23 फरवरी 2019 को करी गई थी। करंटली रेलवे मिनिस्टर कौन है भारत के? तो वो है पीयूष गोयल। अगर मैं रेलवे चेयरमैन की बात करूं, ये चैनल लिख गया गलत लिख गया, रेलवे चेयरमैन की बात करूं तो वो है विनोद कुमार यादव, याद रखेगा ये चेयरमैन भी है और रेलवे के प्रथम सीईओ भी हैं, याद रखेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगर आप हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा Telegram का, क्लिक करके ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में कुल सीटों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों कुल सीटों की, यानी कि अगर संविधान के हिसाब से मानूं तो कुल सीटों की जो संख्या थी पाँच सौ बावन, यानी कि यही ऑप्शन सही होगा जो शिफ्ट वन में पूछा गया था। टोटल सीटें पाँच सौ बावन याद रखेगा। अगर मैं करंट सीट की बात करूं, यानी कि टोटल जो एमपी इलेक्टेड हैं, तो दोस्तों वो पाँच सौ तैंतालीस हैं, याद रखिएगा। और इसमें अगर मैं दो बढ़ा दूं, यानी कि जो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं दो, तो टोटल हो जाती है पाँच सौ पैंतालीस, लेकिन ऑप्शन में था पाँच सौ बावन, याद रखिएगा। तो कुल सीट संविधान के हिसाब से कितनी है? पाँच सौ बावन है। अगर वैसे देखूं इलेक्टेड कितने हैं, पाँच सौ तैंतालीस हैं, जिसमें दो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट होते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, सुकन्या समृद्धि योजना पूछी गई थी, ये किस उद्देश्य से चलाई गई थी? तो दोस्तों बेसिकली इसका जो उद्देश्य है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यानी कि सुकन्या समृद्धि का एक अकाउंट खुलेगा जिस पर करीब नाइन पॉइंट वन परसेंट की इंटरेस्ट मिलेगा और दोस्तों अठारह साल तक ये अकाउंट खुलेगा। तो दोस्तों बेसिकली इसका जो उद्देश्य है वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से संबंधित है, याद रखिएगा। और इसकी जो तारीख है, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बाईस जनवरी 2015 को लॉन्च की थी सुकन्या समृद्धि योजना, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सबरीमाला मंदिर कहाँ स्थित है, ये पूछा गया था। तो दोस्तों ये बेसिकली केरल राज्य में पड़ता है, याद रखिएगा। केरल के जो डिस्ट्रिक्ट है केरल का पथनमथिट्टा, तो इस इस जिले में पड़ता है केरल में, याद रखिएगा। सबरीमाला मंदिर बहुत फेमस टेम्पल है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो दोस्तों केरल में पड़ता है, तो केरल के सीएम देख लेते हैं, पिनाराई विजयन है, और यहाँ के गवर्नर है केरल के मोहम्मद आरिफ खान, याद रखिएगा। कोई मुझे राजधानी बता सकता है कमेंट में ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों ये जो कथन है ये बाल गंगाधर तिलक का है, याद रखिएगा। ये पूछा गया था स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये आप फोटो देख सकते हैं, ये बाल गंगाधर तिलक ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पूछा गया था, ये कब पारित किया गया? तो दोस्तों ये जो पारित हुआ था ये उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था, याद रखिएगा। इसे इंग्लिश में कहते हैं एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ छियासी। और करंटली भारत के पर्यावरण मंत्री कौन है? तो वह है प्रकाश जावड़ेकर। तो दोस्तों एक चीज़ और बता दूं, ये भी पूछा जा सकता है अगली शिफ्टों में, जैव विविधता अधिनियम कब पारित हुआ था? तो दोस्तों ये 2002 में पारित हुआ था। ये पूछा जा सकता है क्योंकि पर्यावरण से संबंधित है, याद रखिएगा। जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित हुआ था, ये भी याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कंप्यूटर से क्वेश्चन आया था, यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों यूआरएल की जो फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो दोस्तों आपको ऐसे ऑप्शन मिल जाएंगे रेलवे की परीक्षाओं में बिल्कुल मिलते जुलते, तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखिएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और दोस्तों ये बेसिकली कंप्यूटर से करीब तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाना है रेलवे एनटीपीसी की परीक्षा में, याद रखिएगा। और आपसे एचटीटीपी की फुल फॉर्म भी पूछ सकता है दोस्तों, और डब्ल्यू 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 की खोज या इसकी फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। और अभी जो पहली शिफ्ट में पूछा गया था यूआरएल की फुल फॉर्म पूछा गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। तो इनकी फुल फॉर्म याद करके जाइएगा जरूर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है ये भी पूछा गया था। और दोस्तों सीपीयू का माइंड किसे कहते हैं ये भी पूछा गया था, ठीक है। सीपीयू का ब्रेन के बारे में पूछा गया था, तो वो बेसिकली सीपीयू ही होता है। इसकी जो पूरी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है, याद रखिएगा। क्या होती है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है, और यही एक तरह का कंप्यूटर का ब्रेन कहलाता है, याद रखिएगा, पूछा गया था एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, खालसा पंथ की स्थापना पूछी गई थी, किसने की थी? तो दोस्तों ये की थी गुरु गोविंद सिंह, याद रखिएगा। तो दोस्तों मुझे कमेंट में जरूर बताएगा गुरु गोविंद सिंह टोटल जो गुरु होते दस गुरु हुए थे, तो गुरु गोविंद सिंह कौन से नंबर के गुरु थे? तो ये उनके द्वारा की गई थी। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा गुरु गोविंद सिंह कौन से गुरु थे, कौन से नंबर के गुरु थे, पाँचवें, छठे, सातवें या दसवें? तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये गुरु गोविंद सिंह ने करी थी खालसा पंथ की स्थापना, कब करी थी? तीस मार्च सोलह सौ निन्यानवे को, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों प्रार्थना समाज की स्थापना ये की थी आत्माराम पांडुरंग। ये ऑप्शन गलत लिख गए हैं दोस्तों, तो आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी प्रार्थना समाज की स्थापना, याद रखिएगा। कब की गई थी? अठारह सौ सड़सठ में की गई थी। किस स्थान पर की गई थी? तो दोस्तों मुंबई में की गई थी, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ये साइंस से क्वेश्चन पूछा गया था, यदि किसी व्यक्ति का वजन पृथ्वी पर 60 किलोग्राम है तो उसका वजन चंद्रमा पर कितना होगा? तो दोस्तों आप क्या कर लेंगे, साठ बाई सिक्स कर देंगे, क्योंकि एक बटा छः होता है चंद्रमा पर, और ये आ जाएगा आपका 10 किलोग्राम, ठीक है। अगर ग्राम में भी होगा तो आपका ग्राम में आंसर आएगा, ठीक है। किलोग्राम में दे रखा था तो इसका जो सही आंसर होगा दस, दस किलोग्राम। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, इनमें से कौन सा एक वायरस है? तो दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था साइंस में, रेलवे एनटीपीसी में शिफ्ट वन में, कि इनमें से कौन सा वायरस है। तो दोस्तों अगर मैं बताऊं ऊपर के जो तीनों ऑप्शन है ये बैक्टीरिया से होते हैं। अगर मैं वायरस की बात करूं तो ये चिकनगुनिया जो कि एक वायरस है, याद रखिएगा, ये मच्छर के काटने से होता है। Chikungunya virus is spread to people by the bite of an infected mosquito, ये कोई ऑप्शन में था और यही आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत का पहला मार्स मिशन कब लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों इसमें जो पूछा गया था आपको सन नहीं पूछी गई थी, केवल डेट पूछी गई थी, तारीख पूछी गई थी। तो दोस्तों भारत का जो पहला मार्स मिशन है वो 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा डेट। और आगे आगामी शिफ्टों में आपको ईयर भी पूछी जा सकती है। तो 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था और कौन से रॉकेट से किया गया था? P S L V X L C twenty five से लॉन्च किया गया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों करंटली इसरो के चेयरमैन कौन है? तो वो है के सिमान, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो दोस्तों कहाँ पर है ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताएगा। चलिए मैं बता दे रहा हूँ, इसरो का जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में बेंगलुरु में स्थित है, याद रखिएगा। और इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सबसे कम उम्र में बने राष्ट्रपति कौन थे? तो दोस्तों ये पूछा गया था, अगर मैं बात करूं सबसे कम उम्र में बने राष्ट्रपति, तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा नीलम संजीवा रेड्डी, जो कि ऑप्शन में मौजूद था, तो यही इसका सही आंसर हो गया था। ये चौंसठ वर्ष की उम्र में बने थे राष्ट्रपति और जो कि भारत के सबसे कम उम्र के बनने वाले ये राष्ट्रपति थे, पहले याद रखिएगा। और ये भारत के छठवें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, याद रखिएगा। और दोस्तों अगर मैं सबसे ज़्यादा उम्र की बात करूं तो दोस्तों तीन राष्ट्रपति ऐसे थे, वो पूछा नहीं जाएगा आपसे, क्योंकि सबसे कम उम्र में केवल एक ही प्रेसिडेंट थे, वो थे नीलम संजीवा रेड्डी। अगर मैं सबसे उम्र दराज की मैं बात करूं तो उनमें कई राष्ट्रपति उम्र दराज से एक ही में, जैसे उनहत्तर ईयर में बने, उनहत्तर ईयर में बने। तो दोस्तों ऐसे कई जो राष्ट्रपति हैं तो इनमें से आपको पूछा नहीं जाएगा, केवल यही पूछा गया था सबसे कम उम्र में बने राष्ट्रपति कौन थे, तो वो थे नीलम संजीवा रेड्डी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, जोजिला दर्रा पूछा गया था ये किसको जोड़ता है? तो दोस्तों बेसिकली ये जोड़ता है श्रीनगर से लेह को, याद रखिएगा, पूछा गया है ये। और ये इसकी जो लोकेशन है कहाँ स्थित है? तो दोस्तों लद्दाख में स्थित है ये जोजिला दर्रा। लद्दाख जो कि यूनियन टेरिटरी बन चुका है, कोई मुझे लद्दाख के गवर्नर बता सकता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर अभी कौन है, तो कमेंट में जरूर बताएगा। और इसकी जो रेंज है हिमालय रेंज में पड़ती है जोजिला दर्रा, जो कि श्रीनगर से लेह जोड़ता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 कहाँ संपन्न हुए पूछा गया था। दोस्तों कई बार मैंने बता चुका हूँ आपको, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का जो संस्करण है वो गुवाहाटी यानी कि असम में गुवाहाटी में संपन्न हुआ, याद रखिएगा। और इसमें जो टॉप भी किया था ये भी याद करिए, याद करके जाइएगा, अगली शिफ्ट में पूछा जा सकता है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 गुवाहाटी में हुआ, इसमें महाराष्ट्र राज्य ने बाजी मारी, याद रखिएगा। और दोस्तों एक और हुआ था पहला संस्करण खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का भी हुआ था इस बार उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में, याद रखिएगा। और खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 कहाँ संपन्न होंगे? तो दोस्तों हरियाणा में संपन्न होंगे, ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। तो दोस्तों खेलो इंडिया से कोई भी क्वेश्चन आए आप गलत नहीं करके आएंगे, I hope. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछा गया था 2020 किसे मिला? तो दोस्तों अकीतम अच्युतन नम्बूदरी को मिला, याद रखिएगा। दोस्तों इसमें जो क्वेश्चन है वो थोड़ा पेचीदा है, यानी कि पता नहीं है ज्ञानपीठ पुरस्कार से क्या पूछा गया था। तो एक्चुअली या तो ये पूछा जा सकता है ज्ञानपीठ पुरस्कार अकितम अच्युतन नम्बूदरी को मिला था, लेकिन किस भाषा में मिला था? तो दोस्तों ये मलयालम कवि है, मलयालम भाषा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 मिला था, याद रखिएगा। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है अकीतम और इन्हें पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, याद रखिएगा। ये मलयालम कवि हैं। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला। अगर आपको सन नहीं दी तो आपको पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछा जा सकता है। तो ये अकित्तम अच्युतन नम्बूदरी को मिला, ठीक है। ये 2019 का पुरस्कार है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा देश सदस्य नहीं है, ये पूछा गया था। तो दोस्तों इसमें एक कोसोवो है, लेकिन ऑप्शन कंफ्यूजिंग है, ऑप्शन पता नहीं पड़ पाए हमें एक्चुअली क्या थे। लेकिन कोसोवो जो है वो यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य नहीं है। तो दोस्तों सेक्रेटरी जनरल की मैं बात कर लूँ, बाकी जो भारत, अफगानिस्तान, ब्रिटेन है ये सदस्य हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के। अगर मैं सेक्रेटरी जनरल की बात करूं तो एंटोनियो गुटरेस जो कि पुर्तगाल देश से आते हैं, ये इसके चेयरमैन है या इसे कहते हैं सेक्रेटरी जनरल है, याद रखिएगा। करंटली यूएनए को जो मेंबर हैं वो एक सौ तिरानवे मेंबर हैं और इसमें दो ऑब्जर्वर हैं, याद रखिएगा। एक है दो ऑब्जर्वर में दो देश आते हैं, एक होली सी, होली सी को वेटिकन सिटी भी कहते हैं, याद रखिएगा, और एक फलस्तीन देश आता है। तो ये दोनों ऑब्जर्वर हैं, याद रखिएगा। अगर ये ऑप्शन में हुए तो ये भी आपका सही माना जाएगा, ये भी अभी सदस्य, पूर्ण सदस्य नहीं है, ये केवल ऑब्जर्वर हैं, ठीक है। तो होली सी और फलस्तीन ये भी अगर ऑप्शन में हो तो ये भी बिल्कुल सही है। कौन सा देश सदस्य नहीं है, तो होली सी फलस्तीन सदस्य नहीं है, अभी ऑब्जर्वर कैटेगरी में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कौन सा देश बिम्स्टेक का सदस्य देश नहीं है, तो ये पूछा गया था। तो दोस्तों बिम्स्टेक में जो मेंबर आते हैं वो आते हैं टोटल सात। बांग्लादेश आता है, भूटान आता है, इंडिया आता है, नेपाल आता है, म्यांमार आता है, थाईलैंड आता है और श्रीलंका आता है। तो दोस्तों ये पूछा गया था कौन सा देश सदस्य नहीं है, तो करंटली इसका चीन सदस्य नहीं है। अगर ऑप्शन में पाकिस्तान होगा तो वो भी बिल्कुल सही होगा, पाकिस्तान भी सदस्य नहीं है बिम्स्टेक का। बिम्स्टेक की जो पूरी फुल फॉर्म होती है वो होती है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, याद रखिएगा। इसका सेक्रेटरिएट है ढाका, बांग्लादेश की राजधानी ढाका में स्थित है, याद रखिएगा। करंटली इसके सेक्रेटरी जनरल है मोहम्मद शाहिदुल इस्लाम जो कि बांग्लादेश देश से आते हैं। इसकी जो स्थापना है 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई थी। तो दोस्तों ये पूछे गए थे आरआरबी एनटीपीसी फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन थे, करीब 20 से 21 क्वेश्चन होंगे और मैं सारे कवर करके आपके सामने लाया हूँ, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताएं जो कि आपको आगामी शिफ्ट में काफ़ी मदद देंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।